हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TATA POWER के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, TATA POWER के बारे में बात करें तो डेफिनेटली देखिए आज बजट था और बहुत ज़्यादा बाजार एक्सपेक्टेशंस लेके चल रहा था कि ईवी के ऊपर कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट्स डेफिनेटली सरकार आपको करती हुई देखने को मिलेगी। अनाउंसमेंट होता हुआ भी देखने को मिला है क्योंकि ईवी स्वैपिंग पॉलिसी का अनाउंसमेंट कर दिया गया है। बट TATA POWER का डेफिनेटली काफ़ी लोग सोच रहे हैं कि कोई रिएक्शन नहीं आता हुआ देखने को मिला। देखिए आज के बजट से सबसे पहली बात तो क्या है कि ये था कि अगर कुछ नेगेटिव नहीं निकल के आता है तो वो सबसे बड़ा पॉजिटिव होगा, वो डेफिनेटली होता हुआ देखने को मिला। बट हाँ, जो एक्सपेक्टेशन सेक्टर वाइज मार्केट लगा के चल रहा था उस एक्सपेक्टेशंस पे बजट डेफिनेटली आपको आज उतरता हुआ देखने को नहीं मिल पाया, खड़ा उतरता हुआ देखने को नहीं मिल पाया, इसमें कोई डाउट नहीं है। Because आज अगर आप मार्केट का मूव देखेंगे तो सिवाय मेटल्स के और रियल्टी के, उसके अलावा देखिए कोई सेक्टर में खास मूव आपको आता हुआ देखने को नहीं मिला, ना ही स्टॉक स्पेसिफिक मूव भी यहाँ पर आज ज़्यादा कुछ देखने को मिला एक्सेप्ट मेटल्स। बट ठीक है, जो भी देखिए अनाउंसमेंट किया गया है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज के लिए नहीं बट फ्यूचर पर्सपेक्टिव को लेकर। और ईवीज के ऊपर सरकार का ध्यान है, ये तो देखिए हमको आज साफ-साफ पता चल गया। बट TATA POWER में डेफिनेटली यहाँ से क्या होता हुआ देखने को मिलेगा और मैं क्यों कह रहा हूँ कि ज़रूरी खबर है ये शेयर होल्डर्स के लिए। बात करेंगे फ्रेंड्स सेकंड ऑफ फरवरी के टारगेट्स के बारे में। ये सेकंड ऑफ फरवरी है तो सेकंड ऑफ फरवरी के टारगेट्स क्या रहते हुए देखने को मिलेंगे उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा आप जरूर देखिएगा। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप जरूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आज अगर TATA POWER की क्लोजिंग देखेंगे तो वापस से आपको टू फिफ्टी रुपीज़ के आसपास आती हुई देखने को मिली, एग्जैक्ट उस पर नहीं आ पाई। शुरुआत अगर आप देखते हैं आज स्टॉक की तो बढ़िया हुई। देखिए सबसे पहली बात तो क्या है कि मार्केट में आज काफ़ी उम्मीद थी TATA POWER को लेके, बेसिकली इसमें कोई डाउट नहीं है। इसलिए देखिए बजट जब अनाउंस हुआ था उससे पहले अगर आप देखेंगे तो स्टॉक का ये जो ग्यारह बजे से पहले का मूव है, देखिए हाई मूव आता है और ऊपर स्टॉक जाता हुआ देखने को मिला। क्यों? Because देखिए एक्सपेक्टेशंस थी कि यहाँ पर आज ईवी को लेके कुछ ना कुछ सरकार बड़ा बोलती हुई नजर आएगी, बट एज सच कुछ बड़ा आता हुआ देखने को नहीं मिला सिवाय ईवी स्वैपिंग पॉलिसी को लेकर। उसके बारे में आगे बात करेंगे। लेकिन हाँ, एक अगर मैं आपको कहूँ कि देखिए सिनेरियो ये क्रिएट हुआ है कि मार्केट में अभी सरकार ने ज़्यादा फोकस किस पे किया है, ज़्यादा फोकस अभी अगर आप देखेंगे तो ईवीज़ के ऊपर आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिला, because सरकार को काफ़ी कुछ कहना चाहिए था ईवीज़ के ऊपर, ईवी व्हीकल्स के ऊपर। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो आज ऑटो इंडेक्स में भी कोई खास मूव आता हुआ देखने को नहीं मिला। आज काफ़ी ख़राब परफॉर्म किया because market की एक्सपेक्टेशंस के बिलो वह, वह आता हुआ देखने को मिला। और बाकी सब अगर आप सेक्टर देखते हैं तो कोई खास मूव आपको आता हुआ देखने को नहीं मिला। अभी आ, आज के जो मुझे लगता है कि पूरे बजट में एक मेन हाईलाइट यही रही थी कि देखिए सरकार अभी जो फोकस करने वाली है वो उस पार्ट पे करने वाली है। बेसिकली सबसे पहला तो है फार्मा, और दूसरा अगर आप देखेंगे तो वो मुझे लगता है कि कैपिटल गुड्स वाले क्षेत्र है जहाँ पर सरकार का ज़्यादा फोकस रहेगा, और दूसरा है मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर कि सरकार मैन्युफैक्चरिंग को ज़्यादा तवज्जो देना चाह रही है अभी। बट TATA POWER को लेकर देखिए जो खबर है वो है ईवी स्वैपिंग पॉलिसी की, जो बार बार बात कर रहा हूँ। अब इसका मतलब क्या होता है सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, ईवी स्वैपिंग पॉलिसी क्या है पूरी तरीके से।
तो देखिए सरकार की तरफ से इंट्रोड्यूस किया गया है new battery swapping policy EV push में। अब काफ़ी लोग समझ रहे होंगे कि इसका मतलब क्या है, बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी का मतलब। तो देखिए ईवी को पुश करने के लिए सरकार का ये कहना है कि आप ईवी स्वैपिंग पॉलिसी का हम अनाउंसमेंट कर रहे हैं। देखिए सरकार का इसका अनाउंसमेंट करने का सबसे पहला मोटिव तो यही था कि बैटरी की जो कॉस्ट होती है वो थोड़ी सी हाई होती है। अब अगर देखिए बैटरी का डिस्चार्ज होगा तो आपको नई बैटरी खरीदनी पड़ेगी, ऐसा पहले रूल था, because पहले कुछ इसके ऊपर ज़्यादा कुछ था नहीं। लेकिन अब सरकार ने देखिए स्वैपिंग पॉलिसी अनाउंसमेंट कर दिया। इसका मतलब क्या है कि आप अपनी डिस्चार्ज बैटरी को चार्ज बैटरी के साथ स्वैप कर सकते हैं। इसका साफ-साफ मतलब यही है। काफ़ी कुछ देखिए डिस्कशंस हुए थे कि ये जो पूरी बैटरी के आप प्राइसेस देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा है, तो इससे क्या कंज्यूमर इसको बाय करता हुआ देखने को मिलेगा, क्या-क्या होता हुआ देखने को मिलेगा। तो सरकार का इसी के ऊपर देखिए एक पहल था कि हाँ अब इसके ऊपर अगर हमको कोशिश करना है तो हम एक स्वैपिंग पॉलिसी का अनाउंसमेंट कर दें, और वो देखिए सरकार की तरफ से किया गया है। New battery swapping policy announcement कर दी है ईवी पुश के लिए, because इससे होगा क्या कि जिसके पास भी डिस्चार्ज बैटरी है आप उसमें जाइए, वहाँ पे अपनी डिस्चार्ज बैटरी रखिए और चार्ज बैटरी ले जाइए। उसका मतलब देखिए सीधा-सीधा यही है, और इस पॉलिसी को अनाउंसमेंट कर दिया है। अब इससे अगर आप देखेंगे तो चार्जिंग स्टेशंस में आपको काफ़ी जल्दी आपको आपकी बैटरी मिलती हुई देखने को मिलेगी और ये सब कुछ होता हुआ देखने को मिलेगा। सरकार का देखिए यही मानना था। देखिए सरकार को पता है कि क्लीन एनर्जी के ऊपर काफ़ी कुछ फोकस करना पड़ेगा, इसलिए देखिए जो 2030 तक का मिशन है कि 35% कार्बनाइजेशन को हम कर, कम कर सके, इसके लिए ही देखिए अगर आप देखेंगे तो पेरिस क्लाइमेट जो एग्रीमेंट था उस पर सरकार ने कहा है कि हाँ हम ईवी को डेफिनेटली फोकस में लाते हुए देखने को मिलेंगे। बट इस बजट में अगर आप देखेंगे तो ईवी ज़्यादा फोकस में नहीं था, जस्ट एक स्वैपिंग पॉलिसी के अलावा कोई बड़ा अनाउंसमेंट होता हुआ देखने को नहीं मिला। मार्केट देखिए डिसअपॉइंट इसलिए हुआ because सरकार ने किसी को भी इंसेंटिव्स के बारे में बातचीत नहीं की। अगर देखिए मार्केट में इंसेंटिव्स के ऊपर सरकार कुछ अनाउंसमेंट कर देती, अगर इस बजट में इंसेंटिव्स के ऊपर कुछ अनाउंसमेंट आ जाता बेसिकली ईवी पुश के लिए, तो आप मान के चल सकते थे कि आज ये स्टॉक्स कहाँ के कहाँ पहुँच जाते हैं। बट वो होता हुआ देखने को नहीं मिला एंड डेफिनेटली देखिए थोड़ी सी एक्सपेक्टेशंस खराब हुई मार्केट में जो थी वो मुझे लगता है कि बेसिकली इन सब स्टॉक्स के अंदर। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो कोई मूव नहीं आया because TATA power सबसे ज़्यादा फोकस में आपको रहता हुआ देखने को मिल रहा था, काफ़ी कुछ आर्टिकल्स आ रहे थे, बट आज जो होता हुआ देखने को मिला मुझे भी थोड़ा सा देखिए डिसअपॉइंटमेंट था। बट ओवरऑल अगर आप देखते तो बजट ओके था, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। No negative is a positive, यही आपको देखने को मिलेगा बजट में। एंड मार्केट भी कह सकते हैं कि 200 पॉइंट ऊपर था, तो डेफिनेटली रिएक्शन पॉजिटिव ही आता हुआ देखने को मिला, ऐसा कोई नेगेटिव नहीं था। तो ओवरऑल तो देखिए मार्केट में जिस प्रकार का मूड माहौल लगता है मुझे कि यहाँ पर TATA POWER के अंदर यहाँ पर बेसिकली आप मान के चलिए कि आने वाला एक साल जो है अब वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, because EV के ऊपर सरकार आए दिन अब आपको कुछ ना कुछ बयान आते हुए देखने को मिलेंगे। एंड ईवी चार्जिंग स्टेशंस को लेकर भी, ईवी पुश को लेकर भी, एंड ईवी पुश मुझे लगता है कि काफ़ी तेज़ी से आपको अब यहाँ पे काम करता हुआ देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली होल्ड करना इस स्टॉक को यहाँ से तेज़ी के लिए बिल्कुल ही चालू हो चुका है।
आप डेफिनेटली देखिए एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे कि रोज स्टॉक के अंदर वॉल्यूम्स तगड़ी हो रही है, बट स्टॉक देखिए उसको क्रॉस नहीं कर पा रहा है। आज दो सौ छप्पन रुपये का हाई बनाने के बाद स्टॉक आप देखेंगे तो डाउन चला गया, बिकॉज देखिए यहाँ पर जो बजट निकल के आया वो डेफिनेटली डिसअपॉइंटमेंट आपको करता हुआ देखने को मिला बेसिकली TATA POWER के लिए। इन स्टॉक देखिए नीचे आया बिकॉज आज ये लेवल्स ग्यारह बजे के बाद देखिए मार्केट में जिस प्रकार से देखिए मूव आना चाहिए था बेसिकली इन स्टॉक्स के अंदर वो आता हुआ देखने को नहीं मिला, बिकॉज जो स्टॉक्स या फिर कहूँ बेसिकली कंपनीज एक्सपेक्टेशन ला के चल रही थी वो आता हुआ देखने को नहीं मिला। इसलिए अगर आप देखेंगे तो आज यहाँ पे स्टॉक्स में ज़्यादा कोई खास तगड़ा मूव आता हुआ देखने को नहीं मिला। बट बेसिकली मुझे लगता है कि वो ये कंसोलिडेशन का पार्ट है। स्टॉक पूरी कोशिश कर रहा है देखिए अपसाइड जाने की, बट स्टॉक जा नहीं पा रहा है जस्ट बिकॉज मुझे लगता है कि यहाँ पर थोड़ा सा आपको अपना पेशेंस रखना पड़ेगा, बिकॉज यहाँ से मुझे लगता है कि पेशेंस ही सबसे बड़ी की टू सक्सेस है। क्योंकि TATA POWER के अंदर जिस प्रकार का देखिए पूरी रेंज क्रिएट हो चुकी है, ये रेंज कभी भी ब्रेकआउट दे सकती है। आज देखिए ब्रेकआउट दे सकता था ये स्टॉक डेफिनेटली, बट न्यूज़ ख़राब निकल के आ गई, जिसके कारण अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में डाउनफॉल चालू हुआ और 200 पॉइंट ऊपर था, इसलिए आप कह सकते हैं कि देखिए स्टॉक ने प्लस में क्लोजिंग दी, अदरवाइज स्टॉक माइनस में भी आपको कामकाज करता हुआ देखने को मिल सकता था, कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन अब बात करते हैं कि आगे करना क्या है। देखिए आगे आपको कुछ करना नहीं है, जस्ट होल्ड करके रखना है। सबसे बड़ी बात तो क्या है, अब बजट निकल चुका है तो याद रखिएगा इसके क्यू थ्री नंबर्स आने वाले हैं। नौ फरवरी को कंपनी अपने क्यू थ्री के नंबर्स पेश करती हुई नजर आएगी एंड ये जो नंबर्स रहने वाले हैं फ्रेंड्स याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे कंपनी के पर्सपेक्टिव से, बिकॉज कंपनी यहाँ से आपको आगे किस प्रकार के नंबर्स पेश करती है वो तो देखने लायक बात होगी, लेकिन आगे की कमेंट्री किस प्रकार होगी। अब कल के टारगेट के बारे में बात करें तो देखिए मुझे लगता है कि स्टॉक के अंदर आपको बने रहना चाहिए। करंट लेवल्स के आसपास स्टॉक डेफिनेटली देखिए आपको सही लगता है तो डेफिनेटली बाय कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कल का मेरा टारगेट होने वाला है दो सौ चौपन रुपये का। देखिए दो सौ चौपन रुपये का पहला क्यों दूंगा, बिकॉज देखिए मार्केट कल देखना होगा किस प्रकार से देता है, बिकॉज दो दिन में अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने अच्छी खासी रैली दिखा दी है। अगर कल कोई प्रॉफिट बुकिंग आती है तो स्टॉक में दो सौ चौपन रुपये के ऊपर निकलना बहुत मुश्किल वाली बात है। नीचे में एक स्टॉप लॉस लगाना है दो सौ पैंतालीस रुपये का। अदरवाइज मैं आपको सलाह तो ये दूंगा कि डिलीवरी में लेके बैठे रहिए, स्टॉक के अंदर बहुत बढ़िया मूव आने की तैयारी में। अब वो मूव देखिए आज आए कल आए कोई फर्क नहीं पड़ता ज़्यादा, बट मूव आके ज़रूर रहेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा, कोई भी डाउट हो तो डेफिनेटली कमेंट बताइएगा। Thank you friends watching this video.